हेलो दोस्तों स्वागता आपका हमारी वीडियो में हाज हम बनाना आपको बताएंगे पैलें स्केल मोडल यानि तराजू का वर्किंग मोडल हमने बनाया है और ये पूरा वेस्ट मटीरियल से हमने बनाया है तो आईए बनाते हैं तो सबसे पहले फ्रेंड हमें चाहिए होगा इसके लिए एक स्टो चाहिए और दो मैच बॉक्स हमें लेने होगे अम आज इसकी कोई भी दो डिबियां ले लीजिए और इसके अंदर वाला ही पोर्शन हमें एक आम आएगा और हमें एक चाहिए होगा दोस्तों सुई और उसके साथ थोड़ा सा धागा तो आईए बनाते हैं स्टैप बाइ स्टैप हम आपको बताएंगे और आप वीडियो को लाइक कीजिएगा शैनल को सब्सक्राइब भी जूर कीजिएगा तो सबसे पहला स्टैप है फ्रेंड्स की हमने जो माचिस के अंदर वाला ये मैच बोक्स का बोक्स है बना हुआ तो इसके अंदर देखे हम इस तरह जो अपना दागा है वो सुई की हल्प के साथ इस धागे को इस थ्रेड को इसके अंदर एंटर करेंगे और अराउंड 15 सेंटिमेटर हम इसकी लेंद रखेंगे एक कोर्नर पे हमने चारों कोर्नर पे इसके धागा लगाना है और देखे दो कोर्नर पे लग गया है और उपर से हम इसे बिलकुल अच्छे से टाइट करके यहां पे गाट मारेंगे अच्छे से हम इसे यहां पे टाइट कर देंगे और अब यही प्रोसेजर हमने यही प्रोसेस हमने दूसरी साइड पे करना है यह देखे हमने सूई के अंदर धागा बरके और इसमें से आरपार निकाल लिया और अब हम हम यहां से जितनी लेंथ हमने दूसरी साइड पर रखी थी और उसी लेंथ को हम मेजर करके एक्स्ट्रा जो धागा है उसे सीजर के साथ हम कट कर देंगे और इसके उपर हम यहां पर अच्छे से टाइट करके यहां पर गाठ मार देंगे कि हम यह चारो कोर्णर हमारे धागे के साथ अटैच हो गए हैं ह мало है अच्छे से आपने टाइप कर चाही कर देना है अच्छाने कीपर नीचे हुआ अच्छानदा करें घ्रेट करें पुर्म ब्राबर है चारो ऑने चाहरो दहां है और वेसी तरह मुझा है दोषरा आपैiri को değer का यह पूर भीَ हम इसी तरह यह जो धागें लगा लेंगे मैंने दोनों धागें लगा दिये हैं और फ्रेंड आप हमारी वीडियो को लाइक जुरूर कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा अगे शेयर कीजेगा और एकला स्टेपर फ्रेंड की हमने इससे बैलेंस को वर्किंग मोडल बनाने के लिए हमें इसे बाणना होगा दोनों कॉर्णर इसके हमने जो स्ट्रो लिए है इसके उपर बांदेंगे अगर आपके पास ट्रो नहीं है आप कोई बड़ी पैंसिल भी ले सकते हैं तो इस तरह देखिए एक साइड पर मैंने इसे अच्छे से धागे की हेल्प के और अब इसके साथ जॉइन हो गए हैं और अगला फाइनल स्टेप है फैंड कि हम इसके अंदर सेंटर में हमने हैंगिंग बनानी आए ताकि जिसके उपर हम इसे सेंटर में से इसे पकड़ सकें और हमारा यह जो तराजू का मॉडल है यह प्रोपर वर्ट कर सकें तो इस त मैंने इसके अंदर बिल्कुल सेंटर में आप स्केल के साथ मेजर करके डॉट लगा सकते हैं ताकि आप इसका सेंटर पता लग जाए कि कितनी इसकी लांध है और सेंटर कहां पर आ रहा और वहां पर आपने अच्छे से इस तरह धागा यह बान देना है ओ देखिए दोस्त झाल झाल झाल